नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप लोगों का स्वागत है। ब्रेस्ट साइज को नारियल के तेल से बहुत जल्दी आप लोग कम कर सकते हैं और साथ ही साथ आप लोग ओवरऑल वेट को भी कम कर सकते हैं। तो आप लोगों को चाहिए है एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल, जिससे आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं मोनो अनसैचुरेटेड फैट के रूप में, या आप लोग कह सकते हैं एमसीटी ऑयल इसमें बहुत ज़्यादा अच्छी मात्रा में होता है, तो आप लोग इसको खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको गर्म नहीं करें क्योंकि ये एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल है, तो ध्यान रखिएगा इसको आप लोगों को गर्म नहीं करना है। नारियल के तेल का चुनाव कैसे करें? नारियल के तेल का चुनाव बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आप मार्केट में से जो नारियल तेल का तेल लाते हैं उसे जांच परख कर लाएं। नारियल का तेल शुद्ध होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Triglycerides का कम करता है, जैसे कि हमने अपने पहले भी बताया है कि Triglycerides एक बुरा कोलेस्ट्रॉल होता है। इस कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए आप नारियल के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि Triglycerides को कम करके मेटाबोलिज्म को स्ट्रोंग बनाता है, जिससे भोजन आसानी से पच जाता है। भूख को कम करता है। नारियल के तेल का इस्तेमाल करने के बाद आपको कम भूख लगने लगती है और आपको हमेशा यही लगेगा कि आप लोगों का पेट भरा हुआ है और अधिक खाने का मन नहीं करेगा। टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है नारियल का तेल। यदि लीवर को स्वस्थ रखना है तो आप लोग नारियल का तेल इस्तेमाल में ले सकते हैं, क्योंकि ये लीवर को ऐसा बना देता है जिससे लीवर जितने भी टॉक्सिन शरीर में रहते हैं उनको बाहर निकालने की कोशिश करता है। साथ ही साथ इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण भी मौजूद होते हैं जो शरीर को दुष्प्रभावों से बचाते हैं। पेट, कमर और ब्रेस्ट का फैट बहुत जल्दी कमर कर देता है, कम कर देता है। नारियल का तेल मेटाबॉलिज्म को मजबूत बनाकर भूख को कम करता है। इसकी मदद से आप कुछ ही दिनों में अनावश्यक चर्बी को कम कर सकते हैं, यानी कि कहने का मतलब है ब्रेस्ट के जो फैट टिश्यूज हैं उनको आप लोग बहुत जल्दी कम कर सकते हैं। यह आपके एचडीएल कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है, जो कि आपको हृदयघात जैसी बीमारियों से भी बचाता है। यह ज्यादातर आपके ब्रेस्ट के साइड की चर्बी को कम करता है। तीन चम्मच रोज खाना खाने से पहले आप लोग इस्तेमाल में लें। जो लोग वयस्क हैं वह तीन चम्मच नारियल के तेल की खाएं। यदि आपके पास नारियल तेल जमा हुआ है तब आप इसके जार को गर्म पानी में रख लें, तेल को पिघला लें। उसके बाद आप लोग खाना खाने के आधा घंटे पहले इसकी एक चम्मच लें। नारियल तेल के साथ नींबू और गर्म पानी का गिलास भी आप लोग ले सकते हैं। जो लोग नींबू से तो भली भांति ही आप लोग परिचित है कि यह शरीर से टॉक्सिन्स बाहर करता है, साथ ही साथ यह शरीर को स्वस्थ भी रखता है। गर्म पानी के लाभ मैं आपको अपने पहले वीडियो में भी बता चुका हूं। यदि आप एक गर्म गिलास पानी में आधा कटा हुआ नींबू का रस डाल लें और एक चम्मच नारियल तेल की फिर आप इसको पिए तो आपको अधिक फायदा मिलेगा। कहने का मतलब है कि एक चम्मच नारियल तेल की आप लोग पहले जो है आ, खा लें या लिक्विड नारियल तेल को आप लोग कंज्यूम कर लें, उसके बाद में आप लोग ये पीते हैं तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित होता है।
एक चम्मच शहद, एक गिलास गर्म पानी और एक चम्मच नारियल का तेल आप लोगों का बहुत सारा फैट जो है ब्रेस्ट साइज का या एडिपोज टिश्यूज जो है वो कम कर सकता है। ओवरऑल वेट जो है वो इससे कम होने लगता है। सुबह दो खाली पेट, सुबह सुबह खाली पेट आप इन दो तीनों को मिलाकर पिएं। शहद आपके मेटाबॉलिज्म को स्ट्रोंग बनाता है जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। ऐसा करने से आपका वजन कुछ ही दिनों में बहुत तेज गति से कम होगा, साथ ही साथ आप ऊर्जावान भी रहेंगे। रसोई घर के लिए मक्खन की जगह नारियल का तेल इस्तेमाल में लेंगे तो ज़्यादा फायदेमंद होगा। यदि आपको एक्स्ट्रा वर्जिन नहीं लें, अगर आप लोगों को कुकिंग करनी है तो वर्जिन कोकोनट ऑयल लें। यदि आपको खाना पकाना है तब आप मक्खन को काम में लेते हैं। आज से नारियल का तेल काम में लें, मक्खन की तुलना में बहुत अधिक अच्छा होता है। आ, उनके लिए जो कि मोटापे के बहुत अधिक परेशान हैं, सब्जियों को भी इसी में पकाएं। कहने का मतलब है चिकनाई को नारियल के तेल से आप लोगों को बदलना है। <clears throat> स्ट्रॉबेरी, बादाम का दूध और नारियल का तेल आप भी इस्तेमाल में ले सकते हैं या नारियल का दूध काम में ले सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद है आप लोगों के लिए। आधा कप स्ट्रॉबेरी को लेकर उसको मिक्सर में पीस लें, उसी के अंदर बादाम का दूध और एक चम्मच नारियल का तेल की डालें, आप लोग जो हैं हेल्दी रहेंगे और साथ ही साथ एक्स्ट्रा फैट भी आप लोग बहुत जल्दी कम कर लेंगे। ग्रीन सब्जी और नारियल का तेल, खीरा, अदरक, हरी गोभी, अनानास, नारियल का तेल मिलाकर जूस मिलाकर आप लोग बनाकर पी सकते हैं या आप लोग सैलेड में नारियल का तेल ऊपर से डालकर आप लोग खा सकते हैं। और अदर जितने भी तेल हैं उसे आप लोग बंद कर दीजिए, फिर देखिए आप लोगों की चर्बी कैसे बहुत जल्दी पिघल जाएगी और साथ ही आप लोगों के ओवरऑल वेट के साथ आप लोगों का ब्रेस्ट साइज भी बहुत जल्दी कम हो जाएगा। धन्यवाद।